देखो अभी स्टार्ट करते हैं। Pointers क्या होता है उसे समझते हैं। लास्ट लेक्चर जो हमारा हुआ था उसमें हमने बात की थी फंक्शंस के बारे में। फंक्शंस के दो टाइप्स बताए थे मैंने, एक प्री डिफाइंड एंड एक user defined function. Pre defined function जो ऑलरेडी पहले से बने हुए हैं, कौन कौन से होंगे pre defined function? Printf, scanf, get ch और आगे के जो मैं पढ़ाने वाला हूँ S T R, C P Y, malloc, calloc, ये सारे प्री डिफाइंड फंक्शंस हैं। अब हम बात करने वाले हैं यहाँ पे आ, दूसरा टॉपिक जो है हमारा pointers का। Pointers का मतलब क्या होता है पहले वो समझने की कोशिश करेंगे। इधर बीच में खाली क्या बेंच? ठीक है, पूरी लाइन खाली है ना वो, ठीक है। Pointers देखो, जब आपको लगे कि आपने कोई memory बनाई हुई है, पहली बात तो एक ऑपरेटर है, एड्रेस ऑफ ऑपरेटर इसका नाम है। इस ऑपरेटर को एड्रेस ऑफ बोला जाता है, लिख देता हूं चाहिए तो <clears throat> एड्रेस ऑफ ऑपरेटर। आप जब प्रोग्राम लिखते समय कोई भी वेरिएबल बनाते हो, जैसे अगर आपने लिखा इंट एक्स, इसका ये मतलब है कि एक एक्स नाम की memory बन चुकी है, ये क्या बन गई है। और ये memory कहाँ बन रही है पता है? रैम के अंदर। मुझे आपसे सिर्फ यही बताना है, अगर आपने अपने प्रोग्राम के अंदर लिखा इंट एक्स, इसका ये मतलब है एक memory रैम के अंदर बन चुकी है। ये हमारी रैम है, मान लेते हैं, यहां लिख देता हूं दिस इज द रैम। तो एक यहाँ पे वेरिएबल बनेगा और रैम इसको एक एड्रेस दे देगा, चाहे कोई भी एड्रेस दे सकता है, वन थाउजेंड, टू थाउजेंड या कोई भी। क्या एड्रेस देता है हमें बिल्कुल नहीं पता, हम एक अंदाजा लगा के बोल सकते हैं कि रैम ने दे दिया होगा वन थाउजेंड। जरूरी नहीं है कि वन थाउजेंड ही देगा, हम मान लेते हैं। और वैसे भी एड्रेस क्या देगा उससे हमें क्या लेना देना है, पहली बात तो अभी मैंने यहाँ पे लिखा। आपने जब अगला ब्लॉक बनाया, हाँ आ जाओ, है कहाँ पे वो है, खाली है वो बेंच, रुक जाओ, हाँ एक मिनट चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे थोड़ा पीछे ले लो आप लोग, होगा वो लोग आगे आ गए ना ज्यादा इसके वजह से। बस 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 बैठो, हाँ आ जाओ यहाँ पे, इधर है, यहाँ पे बैठो। तो ये देखो एक्स ब्लॉक बनाया मैंने, जैसे ही मैंने इंट एक्स लिखा, अगर मैं लिखता हूं इंट वाई तो मैं आपको बताता हूं एक ब्लॉक और बनेगा जिसका नाम होगा वाई। इंट एक्स लिखने पे पहला ब्लॉक बना रैम के अंदर, इंट वाई लिखने पे दूसरा ब्लॉक बना रैम के अंदर, लेकिन रैम अब एड्रेस फोर से ज्यादा देगा। क्यों पता है? क्योंकि इंट जो होता है ना वो फोर बाइट का होता है, वो फोर एड्रेसेस ले लेता है जहां से शुरू हुआ वहां से।
इसीलिए अगले वाले को 1004, उसके अगले वाले को 1008, फिर एक सीक्वेंस में जाएगा। अगर पहले को मिला सिक्सटी फोर लैक्स तो उसके आगे वाले को मिलेगा सिक्सटी फोर लैक्स फोर, मतलब लास्ट में फोर आएगा, फिर एट आएगा, ऐसे करके बढ़ते जाएगा। या तो कम होता है या तो बढ़ता है। अभी मैं क्या करूंगा, आज टर्बो सी सॉफ्टवेयर भी सिखाता हूं, उसको चलाते कैसे, बहुत सारे बच्चे bca में होता है तो उनको मालूम नहीं होता, सेम है दोनों, कोई फर्क नहीं, लेकिन दिखा देता हूं उसको भी, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों सॉफ्टवेयर में से कोई भी यूज कर लो। तो एक ये चीज हो गई। अभी इसके बाद देखो वन थाउजेंड, वन थाउजेंड फोर लिखा, एक और ब्लॉक बनाता हूं और यहां लिख देता हूं इंट z, और एक और ब्लॉक रैम के अंदर बनेगा और इसका एड्रेस होगा वन थाउजेंड एट। ये याद रखो अभी कुछ देर के लिए। अगर मैं प्रोग्राम में अगली लाइन लिखता हूं x इक्वल टू फाइव, इसका ये मतलब है कि मैंने फाइव को यहां स्टोर करा दिया, इसका ये मतलब होता है। अगर मैं लिखता हूं y इक्वल टू x, तो आप बोलोगे ये क्या चीज है। हमेशा राइट साइड वाला कंटेंट ही लेफ्ट में कॉपी होता है, ये मैं पहले लेक्चर से समझा रहा हूं। तो राइट साइड में कौन है, फाइव, जा कहाँ रहा है, x में। उसी तरीके से राइट साइड में कौन है, x, जा कहाँ रहा है, y में, तो फाइव ही तो जा रहा है। ऐसा भी लिखा जा सकता है। लेकिन अगर आपने यहां लिखा होता एड्रेस ऑफ x, x का एड्रेस पढ़ के बताओ कितना है, वन थाउजेंड है, ये क्या, तो यहां पे आ गया वन थाउजेंड। एक memory किसी और memory का एड्रेस भी रख सकती है, डेटा तो रख ही रही थी, लेकिन आप एड्रेस ऑफ ऑपरेटर की मदद से एड्रेस भी रखवा सकते हो। किसका, इसका। ये देखो यही चीज तो यहां रखी, कैसे, एड्रेस ऑफ एक्स को रख दो y में, y में रख सकते थे फाइव, टेन, इलेवन कुछ भी, या तो डेटा रख सकते थे या तो एड्रेस, इसके अलावा और कुछ नहीं रख सकते, डेटा या एड्रेस। मैंने एड्रेस रखवाया, किसका, y ने किसका एड्रेस रखा, इसका, इसीलिए y को पॉइंटर बोलेंगे। जो memory किसी और memory का एड्रेस रखती है उसको पॉइंटर बोलते हैं। चलो क्लास में दो लोग हैं, मुझे एक का नाम नहीं पता और मुझे उसे डेटा देना है, एक का नाम पता है, तो एक अगर उससे जुड़ा हुआ रहेगा तो टेंशन नहीं है, मैं बोलूंगा सुनो तुम सुनो, तुम उससे जुड़े हुए हो ना, ये डेटा लो उसको दे देना, बस हो गया। पॉइंटर का यही यूज होता है। फ्यूचर में हम ऐसी मेमोरीज बनाने वाले हैं ना जिसका कोई नाम नहीं होने वाला, ऐसी मेमोरीज हम फ्यूचर में बनाएंगे, उनका कोई नाम नहीं होता। अब नाम नहीं होता तो एक्सेस कौन करेगा, पॉइंटर ही तो करके देगा एक्सेस, इसीलिए पॉइंटर हमें सीखना है। पॉइंटर दूसरे वेरिएबल को एक्सेस कर सकता है अगर उसने उसका एड्रेस रख लिया तो ही, ऐसे ही बिना मतलब नहीं कर सकता, एड्रेस होना चाहिए उसके पास। तो ये y के पास किसका एड्रेस है, x का।
अब अगर आप लिखते हो प्रिंटफ, प्रिंट करा दिया जाए, परसेंट डी लिखो परसेंट यू लिखो चलता है, यू भी पॉजिटिव नंबर्स प्रिंट करा सकता है, कॉमा डी यू कुछ भी लिख सकता था मैं। एक्स को प्रिंट कराओ, क्या प्रिंट होगा बोलो? हाँ फाइव सही जवाब है, क्योंकि एक्स में क्या है फाइव। अब क्या प्रिंट होगा? वन थाउजेंड। क्यों? क्योंकि एड्रेस है एक्स का इसलिए। अभी बताना क्या प्रिंट होगा, रुक जाओ अभी देखता हूं कौन बताता है। वाई वन थाउजेंड ही होगा, वाई में वन थाउजेंड है इसलिए। अब बताओ one thousand four address of Y, सही है। अब बताओ, अब फाइव होगा, कैसे? पहले देख लिया करो वाई कितना है, वाई वन थाउजेंड। स्टार का मतलब है उस वन थाउजेंड पे क्या रखा, पॉइंटर फाइव है। ये देखा कि नहीं आपने, एक्सेस किया कि नहीं उसके डेटा को? तो पॉइंटर भी चाहे तो उसके डेटा को एक्सेस करा सकता है। अब ये स्टार्टिंग में ही थोड़ी भीड़ होती है, बाद में कम हो जाते हैं बच्चे, तो उसका कोई टेंशन नहीं। जिसको जगह नहीं भी मिल पा रही है, दो चार पाँच दिन के बाद अपने आप थोड़े कम हो जाएंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। होता है वो हर बैच में, स्टार्टिंग में ही ज़्यादा आते हैं, बाद में कम हो जाते हैं। जो कुछ काम के नहीं रहते हैं वो चले जाते हैं कि नहीं मुझे स्टार्टिंग में नया नया होता है कि करना है सीखना है, वो आते हैं, लेकिन चार पाँच छः दिन के बाद चले जाते हैं। जैसे किसी ने बोला है तो पंप हो गए हैं, ऐसे लोगों की बात कर रहा हूँ मैं, कि जैसे नया नया जिम हम लगवाते हैं, कुछ दिन जाते हैं फिर बंद कर देते हैं। नया नया कहीं देख लेते हैं, कोई मूवी देख के आते हैं, कहीं से देख के आते हैं, तो हमें लगता है कुछ दिन आते हैं उसके बाद बंद कर देते हैं। वैसे ही पढ़ाई में भी मैंने देखा है, कुछ दिन आएंगे, मोटिवेशन उनको कहीं से मिल जाती है, जैसे नया कॉलेज शुरू होने वाला है तो उनके दिमाग में होता है कि चलो अभी कॉलेज मैं टेंथ पास हो चुका हूँ, टेंथ तक पढ़ाई नहीं कर रहे थे, इलेवन से तो करना है, बुक्स खरीद लेंगे दो महीने पहले ही, छुट्टियों में ही। इतना ज़्यादा सीरियसनेस होता है नहीं, साइंस लेना है, बुक्स खरीद लेंगे पहले ही और हमें अभी तो पढ़ना है। खाली बुक दो तीन दिन पढ़ते हैं, उसके बाद वो भी बंद हो जाती है, वो भी ऐसा होता है। तो इसके लिए ये स्टार्टिंग का ही होता है, बाद में फिर प्रॉब्लम नहीं होती। वैसे भी कुछ बच्चे इसमें ऐसे हैं कि पिछले बैच में भी थे, उनको मालूम है, उनको एक्सपीरियंस है इन चीज़ों का कि क्या होता है। ऐसे पाँच छः हैं इसमें बैच में बैठे हैं। तो और दूसरी चीज़ ये कि मैंने कल कुछ अनाउंसमेंट्स भी की, हमारे फॉलोअर्स दो लाख पूरे हो गए इंस्टाग्राम पे। आगे थैंक यू सबको, थैंक यू। मैं कोशिश करूंगा कि अ, उसे पाँच लाख भी पूरा करूं और हम कंटेंट को डालते रहेंगे। वो मेरे कोशिश करने से तो नहीं होता, वो कंटेंट अच्छा होने से होता है। वो कंटेंट अच्छा होगा तो धीरे धीरे बढ़ेंगे और भी लोगों तक। यूट्यूब पे भी बहुत ज़्यादा लोग इस समय देख रहे हैं और पसंद कर रहे हैं और अच्छी चीज़ है हमारे लिए, हम और अच्छा काम करेंगे। कोर्सेस मैं ऑनलाइन लॉन्च करने वाला हूँ पाँच लाख होने के बाद। बहुत सस्ते कोर्सेस सिर्फ ऑनलाइन वालों के लिए होगा। ऑफलाइन वाले तो यहाँ बैठेंगे, यहाँ प्रैक्टिकल करेंगे, उनका और ऑनलाइन वाले में फ़र्क होता है, तो ये आपको भी पता है। तो ज़्यादा स्टूडेंट्स भी होते हैं ऑनलाइन, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होती। यहाँ पे अगर आप इस जगह को मैनेज कर रहे हो तो फिर यहाँ पे वो नहीं परवड़ता, आपको भी पता है। तो इसके लिए ऑफलाइन जो होगा वो भी कम करूँगा पहले के मुकाबले थोड़ा और, और जो ऑनलाइन है ऑफलाइन कम करूँगा, और जो ऑनलाइन है वो मैंने आठ हज़ार रुपये बोला है बच्चों को पूरा प्लेसमेंट का कोर्स। आप जनरली जावा सीखते हो फोर थाउजेंड में, मैंने आठ हज़ार में बोला C, C plus plus, data structure, Java, Python, H T M L, C S S, JavaScript, jQuery, P H P और पूरा फुल स्टैक अगले महीने चालू करने वाला हूँ। ऑनलाइन ही होगा वो। अभी आप ऑनलाइन ही पढ़ रहे हो, आप देख ही रहे हो ऑनलाइन चल रहा है, ऐप के ऊपर चालू होगा, मैं बताऊंगा सारी चीज़ें जब स्टार्ट होगा। तो बहुत सारे मैसेज आए हैं, बहुत सारे बच्चों को ज्वाइन करना है, तो मैंने वही बोला पाँच पूरे हो जाएंगे तो चार हज़ार में कर दूंगा पूरा कोर्स। तो वो होंगे ही धीरे धीरे, आज नहीं तो कल, तो वो जब होंगे तब की बात है। कम से कम अभी नहीं तो आप बाद में आपके दोस्त लोग या कोई पहचान का होगा वो तो सीख जाएगा। तो इसके लिए ये चीज़ है, मैं करूंगा आगे और कम करूंगा। मैंने ये भी बोला कि अगर वन मिलियन होते हैं, अगर पंद्रह दिन में एक लाख हो सक, दो लाख हो सकते हैं, तो वन मिलियन भी हो सकते हैं। अगर वन मिलियन होते हैं तो दो हज़ार रुपये में पूरा फुल स्टैक का कोर्स दे दूंगा। कोई दे ही नहीं सकता इतने सस्ते में और इतने कम में, वो भी लाइव बोल रहा हूँ मैं। एक बार रिकॉर्ड कर दो और डाल दो, वो चीज़ अलग हो गई, और आप पूरी बैच लेते हो वो चीज़ अलग है। तो उतने कम में कहीं भी आपको नहीं मिलेगा। और जो कंटेंट है आप खुद ही देख रहे हो कैसे पढ़ा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, क्वालिटी क्या है, कितना भी बेसिक हो कोई भी सीख सकता है। तो ऑनलाइन वालों के लिए होगा, करूँगा वो बाद में। अभी देखो आगे चलते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा है ये स्टार। एक बात बताता हूँ, चलो मुझे प्रिंट नहीं कराना पॉइंटर को, इसको यहाँ से हटाया मैंने। इसको यहाँ से हटाने के बाद भी क्या करूंगा मैं यहाँ पे, वो देखो कहाँ गया। अगर मैं लिखता हूं, रुको, स्टार वाई मतलब क्या, स्टार वाई मतलब क्या, फाइव। मुझे वहां पे मतलब वो ब्लॉक वहां रखना है मुझे एटीन। तो जानते हो क्या होगा, यहाँ चेंजेस हो जाएंगे। और अगर आप प्रिंट कराने की कोशिश करोगे किसको, एक्स को, तो क्या प्रिंट होगा बोलो, एटीन होगा। यही समझना आपको।